हेलो एवरीवन, मैं पुष्पा राजपूत, pushpa ki rasoi में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज फ्रेंड्स मैं ऐसा नाश्ता लेके आई हूँ जो बहुत ही बस दो मिनट में बन करके तैयार हो जाएगा और वो भी विदाउट ऑयल। आपको बिल्कुल भी तेल की ज़रूरत नहीं है और ये आपका टेस्टी नाश्ता बन करके फ्रेंड्स तैयार हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं हम इसको बनाने। तो सबसे पहले ले लेना है आपको एक बर्तन और बर्तन में ले लेना है आपको पोहा। तो आप जितने लोगों के लिए बना रहे हैं उसके हिसाब से आपको पोहा को ले लेना है। मैं बना रही हूँ आज ये तीन लोगों के लिए, तो उसके हिसाब से मैंने ये लिया है 200 ग्राम करीब पोहा। और इसको आपको दो चार बार पानी से अच्छे से धुल लेना है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि बहुत ही ज़्यादा गंदा पानी निकलता है, तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। इसको दो तीन बार पानी में हमें अच्छे से धुल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा पोहा तो अच्छे से धुल चुका है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसको कुछ टाइम के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। ज़्यादा नहीं रखना है, कम से कम बस इसको एक मिनट, एक मिनट के बाद आप देखेंगे आपका पोहा बहुत ही अच्छे से फूल करके तैयार हो जाएगा। पोहा थोड़ा सा दो तरह का होता है, आप कोई भी पोहा ले सकते हैं, पतला वाला या मोटा वाला, जो भी हो। इसके बाद हमें लेना है कुछ सब्जी। तो मैंने सब्जी में ली हुई है शिमला मिर्च, प्याज, साथ में थोड़ा सा हरी मिर्च और हरा धनिया। और आपके पास यदि गाजर है तो आप गाजर भी ले सकते हैं, और यदि आप टमाटर खाना इसमें पसंद करते हैं तो टमाटर को भी डाल सकते हैं। फ़िलहाल मैंने इसमें टमाटर नहीं डाला हुआ है, मैं सिर्फ प्याज, हरी मिर्च और इसमें शिमला मिर्च ही इसमें डालूँगी, क्योंकि बच्चे जो होते हैं ज़्यादा सब्जियों को पसंद नहीं करते हैं, तो मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो इसके हिसाब से मैंने सामग्री को ले लिया है। इसके बाद आपको क्या करना है, जितना बारीक प्याज को आप काट सकें उतना बारीक प्याज को काट करके तैयार कर लेना है। सेम इसी तरह से हमें शिमला मिर्च को भी जितना बारीक काट सके उतना हमें काट करके तैयार कर लेना है। साथ में ही हम हरी मिर्च को भी काट लेंगे, जो बहुत ही बारीक काट करके तैयार करना है। और साथ में हम पालक, वो सॉरी, हरी, हरा धनिया जो मैंने ली हुई है, इसको भी हम काट करके तैयार कर लेंगे। सब्जियों को काटते समय फ्रेंड्स ध्यान रखें, हमेशा सब्जियों को पहले ही धुल लें, काटने के बाद बिल्कुल भी सब्जी की धुलाई ना करें। इससे क्या होता है कि जो हमारी डस्ट वगैरह होती है वो अच्छे से साफ़ हो जाती है। और यदि कटने के बाद आप इसको धुले, धुलाई करेंगे तो इसके जो पोषक तत्व होते हैं सारे वो निकल जाएंगे। तो फ्रेंड्स अब हमें लेना है पोहा। तो पोहा देखिए हमारा बहुत ही अच्छे से फूल चुका है। इसमें हम डाल देंगे छोटी एक चम्मच बेसन, बिल्कुल छोटी सी चम्मच बेसन डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। ये जो खाने वाली चम्मच होती है उसको हमें डालना है। इसके बाद हम डालेंगे इसमें पानी के कुछ छींटे। पानी भी हमें ज़्यादा नहीं डालना है। आपने जैसे देखा होगा मैंने ज़रा सा ही हाथों से पानी में इसमें छींटा डाल दिया, क्योंकि पोहा हमारा ऑलरेडी ही गीला है और वो क्या कहते हैं पा-, पोहा में ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती, हमने धुल के रखा हुआ था तो वो ऑलरेडी ही पानी थोड़ा सा भुरभुरा पोहा हो गया था तो ज़रा सा ही हमें पानी को डालने की ज़रूरत पड़ी है। तो अब हमें क्या करना, पोहा को थोड़ा सा मसल लेना है। बहुत आसानी से ये मसल जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। और इसके बाद हम डालेंगे इसमें बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ा हाथों से मसल देंगे, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई हरा धनिया। तो इस तरह से हमें सारी सामग्री को मिला लेना है। इसके बाद हमें लेने हैं कुछ मसाले। तो हम लेंगे लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे इसमें चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा डालेंगे भुंजा हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक, साथ में एक चुटकी हम हींग इसमें डाल देंगे, जिससे कि ये हमारा नाश्ता और भी टेस्टी बन करके तैयार होगा। ज़रा सा ही इसमें हमने डाल दिया है गरम मसाला, थोड़ा सा ऑर्गेनिक डाल देंगे। और इसके बाद हमें सारी सामग्रियों को मसलते हुए अच्छे से इसमें मिला लेंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा हल्दी को भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम डालेंगे इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट। इसको आप ज़रूर डालें, इससे जो नाश्ता होगा बहुत ही ये लाजवाब बन करके तैयार होगा। फ्रेंड्स, बेसन हमने इसलिए डाला है ताकि ये नाश्ता जो है बहुत ही अच्छा क्रिस्पी बन करके तैयार होगा। और इसमें आप चाहें तो दो बूंद ऑयल की डाल सकते हैं। फ़िलहाल मैंने पहले भी बताया कि मैं ऑयल फ्री ये नाश्ता बना रही हूँ, तो यदि आप ऑयल खाना नहीं पसंद करते हैं, क्योंकि बरसात का भी सीज़न है, तो कई लोग ऐसे होते हैं जो तेल को ज़्यादा खाना पसंद नहीं करते हैं और पोहा खाते खाते बोर हो जाते हैं, तो आप इस तरह से नाश्ता बना करके फ्रेंड्स ले सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, सारी सामग्री को मिलाने के बाद हमें इसकी बॉल्स बना करके तैयार कर लेनी है। तो बहुत ही आसानी से ये बॉल्स बन जाएंगी, इसीलिए हमने सब्जियों को बहुत ही बारीक से काट करके इसमें डाला हुआ है। यदि आपको लगे कि मिश्रण थोड़ा सा गाढ़ा है तो आप इसमें कुछ पानी की बूंदें और डाल सकते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, इसको इस तरह से पेड़े के शेप में इसको बना देना है, क्योंकि हमने अभी लड्डू की तरह बनाया हुआ था तो बहुत मोटा था। अब हमें इसको थोड़ा सा चपटा बना करके तैयार करना है, ताकि इसको हम जब पकाएं तो बहुत ही आसानी से ये अच्छे से पक करके क्रिस्पी बन करके तैयार हो। तो इस तरह से हमें इसको पेड़े के रूप में इसको बना देना है। तो आप चाहें तो हल्का सा हाथों में ऑयल लगा सकते हैं या आप पानी को लगा सकते हैं, पर इसको कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही आसानी से ये बन करके तैयार हो जाते हैं। तो इसी तरह से मैं सारी बॉल्सों को चपटा बना करके तैयार कर लूँगी। तो फ्रेंड्स, आप भी इस नाश्ते को एक बार ज़रूर बनाइए और वीडियो यदि अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना तो बिल्कुल मत भूला कीजिए, ताकि मुझे भी पता चले कि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है कि नहीं। और यदि वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो देखिए हमारे ये सारे बॉल्स चपटी बन करके तैयार हो गई हैं। इसके बाद हमें ले लेना है तवा, कढ़ाई, आप कोई भी ले सकते हैं।
तो मैंने देखिए ये नॉन स्टिक तवा चढ़ा दिया है। अब हम तवा को गरम करेंगे। इसके बाद हम क्या करेंगे, आप चाहें तो इसको डायरेक्ट ही सेक सकते हैं, कुछ भी आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप ऑयल फ्री बनाना चाहते हैं और यदि आप और टेस्टी बनाना चाहते हैं तो इसमें आपको एक ज़रा सी छोटी चम्मच की कुछ बूंदें ऑयल की हम डालेंगे और इस तरह से हमें ऑयल को अच्छे से फैला देंगे। अब इसके ऊपर हमें एक एक करके सारी टिक्कियों को रख देना है। तो फ्रेंड्स है ना, ये देखिए कितना आसान और ये नाश्ता तो खास करके आप कभी भी बना सकते हैं, चाहे आप छोटी मोटी भूख में चाय के साथ में भी, यदि आपके बच्चे स्कूल जा रहे हैं तो उनको लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। यदि आप किसी प्रकार का ऑयल खाना पसंद नहीं करते हैं, यदि वेट लॉस करना चाहते हैं तो ये रेसिपी बहुत ही स्पेशल है, इसको एक बार ज़रूर बना करके फ्रेंड्स ट्राई करें। तो इसी तरह से हमें देखिए सारी टिक्कियों को तवा में रख दिया है। अब इसके बाद हम इसको सिकने देंगे और ये जैसे ही नीचे एक साइड से सिक जाएंगी तो हम दूसरी साइड से भी इसको पलट देंगे। तो इसी तरह से हमें इसको बारी-बारी उलट पलटते हुए सेक लेना है ताकि ये अच्छे से जो नाश्ता है हमारा ये बहुत ही अच्छा सा क्रिस्पी बन करके तैयार हो जाए। इस चीज़ का ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि आपको इसको थोड़ा सा मीडियम आंच में ही सेकना है, ताकि क्योंकि हमने इसमें ज़रा सा बेसन डाला हुआ था वो अच्छे से ये पक सके, इसीलिए हमने टिक्कियों को पतला थोड़ा सा बना करके तैयार किया है। तो बहुत आसानी से ये देखिए पलट जा रहे हैं, बिल्कुल भी चिपकते भी नहीं हैं। तो इसी तरह से हमें इसको बारी-बारी सभियों को पलटते जाना, जो हमने सबसे पहले रखी हुई थी उसको सबसे पहले पलटेंगे और इसी तरह से हम इनको सेक करके तैयार कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये हल्के से सेक चुके हैं, थोड़ा सा हम इनको और कलर आने देंगे और ये हमारा हेल्दी नाश्ता बन करके फ्रेंड्स तैयार हो जाएगा। तो मैंने इसके साथ में खाने के लिए बनाई हुई है अमरूद की चटनी, साथ में ही मैंने रायता बनाया हुआ है। तो आप जिसके साथ में खाना चाहते हैं उसके साथ में इसको आप ले सकते हैं। यदि आप सॉस के साथ लेना चाहते हैं तो आप सॉस के साथ में भी खा सकते हैं। तो ये हमारा बहुत ही हेल्दी और बहुत ही कम समय में नाश्ता बन करके फ्रेंड्स तैयार हो चुका है। तो मैंने ये थोड़ा सा जो दही लिया था, दही का मैंने तड़का लगा करके रायता तैयार कर लिया है और इधर मैंने अमरूद की चटनी भी बना करके तैयार कर ली है। तो इसी तरह से आप लोग भी फ्रेंड्स नाश्ता बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। और हम इसी तरह से हेल्दी हेल्दी नाश्ता लेकर के हाजिर होते रहेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा नाश्ता बन करके एकदम रेडी हो चुका है। इस नाश्ते को आप बच्चों को दे सकते हैं, ये बहुत हेल्दी है और टेस्टी तो है ही है। तो फ्रेंड्स अभी देखिए हम तोड़ के भी दिखाएंगे कि ये नाश्ता कितने अच्छे से पक करके तैयार हुआ है और ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो इसको हम रायते के साथ में खाएंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, कल हम फिर हाजिर होंगे नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए ओके बाय बाय।